हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग ज्योग्राफी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करने वाले हैं। ज्योग्राफी में चाहे सिविल सर्विसेज हों, स्टेट सर्विसेज, NDA, CDS, CAPF, हर एक एग्जाम में वर्ल्ड रिवर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जहां पर भी जीएस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप देखोगे कि वर्ल्ड रिवर से क्वेश्चन जरूर उसमें मिलेंगे आपको। तो आज हम लोग वर्ल्ड रिवर का टॉपिक शुरू करेंगे। वर्ल्ड रिवर को हम लोग मिक्स करके नहीं पढ़ेंगे, बल्कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट की रिवर को हम लोग अलग-अलग से पढ़ेंगे। आज का कॉन्टिनेंट में NORTH AMERICA लिया है। NORTH AMERICA में अगर हम कंट्रीज को देखें तो ये जो पार्ट आप देख रहे हो ये कनाडा है, ये अमेरिका है और यहाँ पर है मैक्सिको। और ये जो पार्ट आप ऊपर देख रहे हो ये अलास्का है, जो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का ही एक स्टे-, एक राज्य है, एक स्टेट है। तो अलास्का, कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको। अगर हम NORTH AMERICA की ज्योग्राफिकल कंडीशन को देखें, भौगोलिक स्थिति को देखें, तो NORTH AMERICA के वेस्टर्न पार्ट पर यहाँ रॉकी माउंटेन है या रॉकी पर्वत है। रॉकी पर्वत NORTH AMERICA में एक वाटर डिवाइडर का काम करता है। वाटर डिवाइडर वो क्षेत्र होता है जहां से दो अलग-अलग दिशाओं में नदियां बहती हैं। अगर हम देखें तो रॉकी माउंटेन से कुछ रिवर्स वेस्ट डायरेक्शन में और कुछ रिवर ईस्ट डायरेक्शन में या पूरब की तरफ बहती हैं। अगर हम इन रिवर को अलग-अलग से देखें तो क्या है, इसके पूरब में अगर हम आए तो यहां पर एक ग्रेट स्लाव नाम की लेक है अमेरिका में, कनाडा में, ग्रेट स्लाव लेक। इसी ग्रेट स्लाव लेक से एक मैकेंजी नाम के ब्योफोर्ट सी में जाके ये ड्रेन करती है। ब्योफोर्ट सी जो है ये आर्कटिक ओशन का मार्जिनल पार्ट है। This is the marginal part of Arctic Ocean, जहां पर मैकेंजी रिवर जाके ड्रेन करती है। Mackenzie is the longest river of Canada, Canada की सबसे लंबी नदी है। इसके साउथ में आए तो यहां पर रॉकी माउंटेन से ही एक रिवर निकलती है जिसका नाम है फ्रेजर। ये जो फ्रेजर रिवर है ये कनाडा में बहती है, जाके फिर समुद्र में मिलती है। और अगर हम इसके ईस्ट में जाएं तो रॉकी माउंटेन से दो रिवर निकलती हैं, North Saskatchewan, South Saskatchewan. North Saskatchewan, South Saskatchewan, ये दोनों रिवर एक दूसरे से मिल करके और जा करके लेक विनीपेग में ड्रेन करती हैं। लेक विनीपेग कनाडा की झील है, कनाडा की लेक है, और इसी में सस्केचेवान रिवर जाके गिरती है। इसके साउथ में आए तो यहां पर रॉकी माउंटेन से कोलंबिया रिवर निकलती है। कोलंबिया रिवर कनाडा से निकलती है। कनाडा से निकलने के बाद ये अमेरिका में एंटर करी। अमेरिका में ये जहां एंटर कर रही है इस जगह पर वाशिंगटन नाम का स्टेट है और वाशिंगटन से होते हुए ये रिवर जाकर के पैसिफिक ओशियन में ड्रेन करती है, प्रशांत महासागर में गिरती है।
कोलंबिया रिवर की एक सहायक नदी या ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है स्नेक रिवर, और यही कारण है कि इन दोनों को एक साथ कोलंबिया स्नेक रिवर कहा जाता है। अमेरिका में वाशिंगटन स्टेट में कोलंबिया रिवर पर एक बहुत बड़ा डैम बनाया गया है जिसका नाम है Grand Coulee Dam. Grand Coulee Dam ये एक बहुत बड़ा कंक्रीट डैम है। इसके साउथ में अगर हम आए तो कोलोराडो नाम की एक रिवर है जो कि रॉकी माउंटेन से ही निकलती है और जा करके गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में ड्रेन करती है या गिरती है। अमेरिका से निकली, कोलोराडो स्टेट होते हुए, एरिजोना होते हुए और जा करके यहाँ पर गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में यह रिवर मिल जाती है। यहाँ पर एक पॉइंट जो कि समझने वाला है कि गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया ये अमेरिका की गल्फ नहीं है, ये मैक्सिको की गल्फ है। अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए कि गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया किस कंट्री में है तो हम में से ज़्यादातर लोग तुरंत अमेरिका चुनेंगे, लेकिन याद रखना गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया अमेरिका की गल्फ नहीं है, ये मैक्सिको की गल्फ है जहां पर ये कोलोराडो रिवर जाके मिलती है। कोलोराडो रिवर एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है। ये रिवर वर्ल्ड का सबसे गहरा गॉर्ज बनाती है, सबसे गहरा कैनियन बनाती है। जब हम पहाड़ों में जाते हैं तो हम देखते हैं कि पहाड़ों में जो नदियां बहती हैं पहाड़ों को काट करके इस तरह से बहती हैं और इन रिवर्स के बहने के कारण पहाड़ों में वी शेप की वैली बन जाती है, वी आकार की घाटी बन जाती है। यही वी आकार की घाटी ज़्यादा गहरी हो, ज़्यादा शकरी हो तो उसको हम गॉर्ज या कैनियन कहते हैं। तो यहाँ पर कोलोराडो रिवर जो है, कोलोराडो स्टेट में कोलोराडो प्लेटो के ऊपर वर्ल्ड का सबसे गहरा कैनियन बनाती है जिसका नाम है ग्रैंड कैनियन। तो क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे आ सकते हैं कि वर्ल्ड का सबसे गहरा कैनियन कौन सा है, तो ग्रैंड कैनियन कहाँ पर है, अमेरिका में है। कौन से रिवर बनाती है, तो कोलोराडो रिवर बनाती है। और किस जगह बनाती है, तो कोलोराडो नाम के प्लेटो के ऊपर बनाती है। और इसके आगे यहां पर एक हूवर नाम का डैम बनाया गया है। जो हूवर डैम है ये अमेरिका का एक बहुत बड़ा डैम है, बहुत फेमस और बहुत बड़ा डैम है हूवर डैम। और फाइनली ये रिवर जाकर के गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में मिल जाती है। इसके आगे एक रियो ग्रांडे नाम के रिवर है जो रॉकी माउंटेन से ही निकल करके और अमेरिका मैक्सिको का बॉर्डर बनाती है। अमेरिका मैक्सिको बॉर्डर बनाते हुए और जाके गल्फ ऑफ मैक्सिको में ड्रेन करती है। अमेरिका मैक्सिको का बॉर्डर बनाया, गल्फ ऑफ मैक्सिको में जाकर के रिवर मिल जाती है।
इसके आगे अगर हम आए तो अमेरिका का जो प्लेन है, अमेरिका का जो मैदान है, यहाँ पर दो बहुत इंपॉर्टेंट रिवर फ्लो करती हैं। एक रिवर का नाम है मिसौरी और एक रिवर का नाम है मिसिसिपी। यहाँ पर एक चीज क्लियर करना है कि जो मिसौरी रिवर है ये NORTH AMERICA की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। Missouri is the longest river of North America and here is Mississippi river and Mississippi river is the second longest river of North America. और ये दोनों रिवर एक दूसरे से मिल के बहती हैं और ये दोनों एक दूसरे से मिल करके NORTH AMERICA का सबसे बड़ा रिवर बेसिन बनाती है। रिवर बेसिन का मतलब वो क्षेत्र जहां तक का पानी कोई भी रिवर समेट के चलती है, जहां तक का पानी नदी में मिलता है। तो यहां पर मिसौरी और मिसिसिपी रिवर जो है ये दोनों NORTH AMERICA का सबसे बड़ा रिवर बेसिन बनाती हैं और मिसौरी सबसे लंबी रिवर है, मिसिसिपी सेकंड लॉन्गेस्ट। दोनों मिली आगे बढ़ी। मिसिसिपी रिवर में एक ओहियो नाम के रिवर मिलती है। ओहियो अमेरिका में एक ओहियो नाम का स्टेट भी है, तो ओहियो रिवर मिलती है और इसी ओहियो रिवर से एक दूसरी रिवर मिलती है, इसका नाम है टेनेसी रिवर। टेनेसी नाम का भी स्टेट अमेरिका में है और ये बहुत फेमस रिवर है। यहां पर एक पॉइंट मैं क्लियर करूं, टेनेसी रिवर जो पर जो प्रोजेक्ट है Tennessee river valley project, Tennessee river valley project का ही एक नकल हमारे इंडिया में भी है, एक कॉपी हमारे इंडिया में है, दामोदर वैली प्रोजेक्ट जो कि झारखंड में है, जो दामोदर रिवर पे बनाया गया है। ये टेनेसी रिवर वैली प्रोजेक्ट का ही एक तरह से कॉपी है, उसी पैटर्न पे उसको डेवलप किया गया। तो यहां पर मिसौरी, मिसिसिपी, मिसिसिपी में अगली रिवर मिल रही है ओहियो, और यहां पर टेनेसी रिवर जो है ये भी मिसी-, ओहियो रिवर से मिलती है। और ये जो मिसिसिपी रिवर है ये जब गल्फ ऑफ मैक्सिको में मिलने वाली होती है तो यहाँ पर वर्ल्ड का एक बहुत फेमस, विश्व का एक बहुत प्रसिद्ध डेल्टा बनाती है और इस डेल्टा को कहते हैं बर्ड फुट डेल्टा, पक्षी पाद डेल्टा या पक्षी पंजा डेल्टा भी बोलते हैं, बर्ड फुट डेल्टा। कोई भी रिवर जब समुद्र में मिलने को होती है या किसी लेक में मिलने को हो, किसी वाटर बॉडी में मिलने को हो, तो वहां पर जमीन का स्लोप कम होने की वजह से उस रिवर से कई सारी ब्रांचेज निकल जाती हैं, कई सारी शाखाएं निकलती हैं। रिवर जब ब्रांचेज में बट करके किसी समुद्र या लेक में मिलती है तो उस पूरी संरचना को, उस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग डेल्टा कहते हैं। तो यहाँ पर मिसिसिपी रिवर जो है वर्ल्ड का एक बहुत फेमस डेल्टा बनाती है, बर्ड फुट डेल्टा इसको कहते हैं, और इस रिवर की यही पहचान है, इसी चीज़ के लिए रिवर जानी जाती है, बर्ड फुट डेल्टा के लिए। इसके बाद हम और आगे बढ़ें तो यहाँ पर अमेरिका का ईस्टर्न पार्ट, पूर्वी भाग, यहाँ पर एक रिवर बहती है जिसका नाम है पोटोमैक। पोटोमैक रिवर जो है इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी रिवर के किनारे NORTH AMERICA के यूएसए की कैपिटल वाशिंगटन डीसी सिचुएटेड है। तो अगर ये पूछा जाए कि अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन डीसी किस नदी के किनारे है, तो वो पोटोमैक नदी के किनारे है। इसके बाद हडसन रिवर, हडसन रिवर भी एक इंपॉर्टेंट रिवर है और इसकी पहचान है कि इसके किनारे अमेरिका का एक दूसरा इंपॉर्टेंट शहर न्यूयॉर्क इसी रिवर के किनारे सिचुएटेड है। तो अगर पूछा जाए कि न्यूयॉर्क सिटी किस रिवर के किनारे स्थित है, तो ये हडसन रिवर के किनारे है। इसके बाद एक रिवर जो कि अमेरिका और कनाडा का बॉर्डर बनाती है, इधर कनाडा और यहाँ पर अमेरिका यूएसए है, और इसका बॉर्डर बनाते हुए एक रिवर बहती है, इसका नाम है Saint Lawrence river. This is Saint Lawrence river, जो कि ओंटारियो नाम की लेक से निकलती है। आपने पढ़ा भी होगा, आगे जब मैं कॉन्टिनेंट का क्लास लूंगा तो कॉन्टिनेंट के टॉपिक में मैं इन लेक्स के बारे में डिटेल में बताऊंगा भी। यहाँ पर पांच लेक्स हैं, इनको ग्रेट लेक्स कहा जाता है। Huron, Michigan, sorry Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario. Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario. यहाँ पर जो सुपीरियर लेक है ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। और आगे मिशिगन, इसके बाद ह्यूरन, इरी और ओंटारियो। ये जो ओंटारियो लेक है यहीं से सेंट लॉरेंस रिवर निकलती है और आगे ये बढ़ती है, अमेरिका कनाडा का बॉर्डर बनाती है और इसी बीच में इस रिवर पर वर्ल्ड का सबसे चौड़ा widest waterfall that is Niagara Fall in Canada. Niagara Fall इसी रिवर पर सिचुएटेड है। तो जब ये रिवर आगे बढ़ती है तो कनाडा में इसके ऊपर नियाग्रा फॉल आता है और नियाग्रा फॉल जो है ये वर्ल्ड का सबसे चौड़ा झरना माना जाता है, वाइडेस्ट वाटरफॉल ऑफ वर्ल्ड। आगे ये रिवर पहुंचती है Gulf of Saint Lawrence, Gulf of Saint Lawrence में जाके ये रिवर ड्रेन करती है, मिल जाती है। तो इस तरह से हमने NORTH AMERICA की जो मेन और इंपॉर्टेंट रिवर हैं उनका एक इंट्रोडक्शन लिया है। अब हम लोग इन सारी रिवर्स का डिटेल लेते हैं और एक एक करके हर रिवर के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनका एक नोट बना शुरू करते हैं। सबसे पहले यूकॉन रिवर, यूकॉन नदी। तो यूकॉन नदी लोकेशन कनाडा, अलास्का और यहां पर है इस तरह से बेरिंग सी, बेरिंग सागर। बेरिंग सागर जो है, बेरिंग सी रशिया और अलास्का के बीच में है। तो ये रिवर, इसका सोर्स है अल्टिन लेक जो कि कनाडा में है। अल्टिन लेक कहाँ पर है? कनाडा में है। और अल्टिन लेक से निकल करके अलास्का होते हुए और जाके बेरिंग सी, बेरिंग सागर में गिरती है। बेरिंग सागर कहाँ पर है? तो ये अलास्का और रशिया के बीच में बेरिंग सागर है। इसके बाद मैकेंजी रिवर, मैकेंजी नदी, ये भी कनाडा की एक इंपॉर्टेंट रिवर, कनाडा की सबसे लंबी रिवर। ये रिवर कनाडा में ग्रेट स्लाव लेक से निकलती है, ग्रेट स्लाव झील से निकलती है और कनाडा में बहते हुए ये रिवर जाकर के ब्योफोर्ट सी में गिरती है। ब्योफोर्ट सागर, ब्योफोर्ट सी जो कि आर्कटिक ओशन का पार्ट यहाँ गिरती है और ये कनाडा की सबसे लंबी रिवर है। इसके बाद फ्रेजर रिवर, फ्रेजर रिवर जो है ये कनाडा की रिवर है, कनाडा की नदी है। इसका source Black Rock Mountain, Black Rock Mountain जो कि रॉकी माउंटेन का ही पार्ट है। This is the part of Rocky Mountain. और इसी सोर्स से फ्रेजर रिवर निकलती है। गिरती कहां पर है? Drains into Strait of Georgia, drains into Strait of Georgia near Vancouver. यहां पर कनाडा में इस जगह पर वैंकूवर सिटी, एक शहर है वैंकूवर सिटी, वैंकूवर जो कि एक बहुत फेमस शहर है कनाडा का, इसी के बगल में, इसी शहर से लगते हुए ये रिवर जाकर के यहाँ स्ट्रेट ऑफ जॉर्जिया में ड्रेन करती है या गिरती है। और ये जो पार्ट आप देख रहे हो ये वैंकूवर आइलैंड है, वैंकूवर द्वीप है। तो फ्रेजर रिवर के बाद अब आगे सस्केचेवान रिवर, सस्केचेवान रिवर जो है रॉकी माउंटेन से निकलती है, नॉर्थ सस्केचेवान, साउथ सस्केचेवान, और ये रिवर जा करके विनीपेग लेक में गिरती है जो कि कनाडा में है। लेक विनीपेग जो कि कनाडा की एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक है और इसी लेक में जाकर के ये रिवर ड्रेन करती है। तो सोर्स या स्रोत Lake Ontario, flow along Canada and USA border, Canada और अमेरिका का बॉर्डर बनाते हुए बहती है। इसी रिवर के ऊपर नियाग्रा फॉल या नियाग्रा झरना है जो वर्ल्ड का सबसे चौड़ा वाटरफॉल, वाइडेस्ट वाटरफॉल माना जाता है। यूज्ड एज वाटरवेज, मतलब ये रिवर जो है एक जलमार्ग के रूप में प्रयोग की जाती है। यहाँ पर अटलांटिक ओशन है, कनाडा के पूरब में अटलांटिक ओशन। अटलांटिक ओशन से बड़ी कार्गो शिप इस रिवर से होते हुए और इसके बाद ओंटारियो, ईरी, ह्यूरन लेक से होते हुए सुपीरियर लेक तक पहुंच जाती हैं। तो इस तरह से ये जो सेंट लॉरेंस रिवर है ये NORTH AMERICA में एक इनलैंड वाटरवे का एक मीडियम भी बन जाती है, माध्यम बन जाती है। इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है यूज्ड एज वाटरवेज, जलमार्ग के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ड्रेन्स गिरती कहाँ है, मिलती कहाँ है? गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस जो कि कनाडा में है, तो गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस में ये रिवर गिरती है। अगली रिवर कोलंबिया रिवर, कोलंबिया नदी। कोलंबिया रिवर कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया से निकली, अमेरिका होते हुए जाकर के ये समुद्र में मिलती है। Columbia river USA Canada, America Canada. Source Columbia lake जो कि रॉकी माउंटेन के ऊपर है, कोलंबिया लेक जो कि रॉकी माउंटेन के ऊपर है, तो इसी कोलंबिया झील से ये रिवर निकलती है। ट्रिब्यूटरी सहायक नदी, वो नदी जो इस रिवर में मिलती हो, तो स्नेक रिवर, स्नेक नदी जो कि अमेरिका में बहती है, ये कोलंबिया की ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है।
ग्रैंड कुली डैम एक बहुत फेमस डैम है, ग्रैंड कुली डैम अमेरिका में, जो इस रिवर पर बनाया गया है और ये रिवर पैसिफिक ओशन या प्रशांत महासागर में जाकर के गिरती है। इसके बाद अगली रिवर कोलोराडो रिवर, कोलोराडो नदी। सोर्स या स्रोत ला पाड्रे दर्रा, ला पाड्रे पास। ला पाड्रे पास या ला पाड्रे दर्रा जो है ये रॉकी माउंटेन के ऊपर है अमेरिका में। तो इसी रॉकी माउंटेन के दर्रे से निकल, निकलती है। Flow through Lake Powell, Lake Mead. जब ये रिवर आगे बहती है तो यहाँ पर लेक पॉवेल है, इसके आगे लेक मेड है। तो लेक पॉवेल और लेक मेड से होकर के रिवर बहती है। Make the deepest gorge of world, विश्व का सबसे गहरा गॉर्ज बनाती है जिसका नाम है ग्रैंड कैनियन अमेरिका में। अमेरिका में एरिजोना और कोलोराडो स्टेट, एरिजोना और कोलोराडो स्टेट में ये ग्रैंड कैनियन है जो वर्ल्ड का सबसे गहरा gorge. Hoover Dam America, drains Gulf of California Mexico लेते हैं।